नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ मैं आपके अपने चैनल पे Vimsha Stock Market पे। आज हम डिस्कस करेंगे L&T finance। ये एक प्राइवेट सेक्टर एनबीएफसी कंपनी है। काफी लोग के क्वेश्चन है क्या करें ये शेयर में बने रहे या फिर निकल जाए, तो सारे जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। क्या टारगेट रह सकता है ये शेयर का एंड ब्रोकरेज हाउस क्या टारगेट दे रहे हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो गाइज ये वीडियो पूरा देखें एंड तक बिना स्किप किए, जिससे एक सही इन्फॉर्मेशन, करेक्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच पाए और आप एक सही डिसीजन ले पाओगे कि ये शेयर में हम बने रहे या फिर स्ट्रिक्टली निकल जाए। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, फर्स्ट टाइम विजिट किया है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जहां हम सिर्फ क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं। तो गाइस सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको क्वालिटी स्टॉक्स मिलते रहेंगे ऑन रेगुलर बेसिस पे। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है? कंपनी ऑफर करती है personal loan, two wheeler loan, home loan, rural business loan and farm loans and SME loans. Company list हुई थी अगस्त 2011 में पचास रुपए के प्राइस पर और अब शेयर ट्रेड कर रहा है एक सौ अट्ठासी, वन एटी एट के आसपास और शेयर नियर ब्रेकआउट पर ट्रेड कर रहा है। तो अब बात है कंपनी के डेटा पे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं L&T finance ने अब तक कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एक साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन इकतालीस, फोर्टी वन परसेंट का रिटर्न दिया और पांच साल में शेयर ने एक सौ तैंतालीस परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है। मींस पांच साल पहले सिर्फ दस हजार इसमें इन्वेस्ट किया होता तो आज उस दस हजार की वैल्यू होती चौबीस हजार तीन सौ, ट्वेंटी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास। मींस ये शेयर ने पांच साल में आपका इन्वेस्टमेंट डबल कर दिया है। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ गाइस प्लीज इन्वेस्ट करो, एटलीस्ट आप अपने इनकम का दस परसेंट भी इन्वेस्ट जरूर करें। अब बात है सेकंड पार्ट पे, L&T finance के फंडामेंटल्स कितने स्ट्रॉन्ग हैं, एक्सपर्ट्स क्या रेटिंग दे रहे हैं वो हम देख लेते हैं। पचहत्तर परसेंट एक्सपर्ट्स बाय की रेटिंग दे रहे हैं, पच्चीस परसेंट सेल की रेटिंग दे रहे हैं। मार्केट कैप करीबन फोर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ के आसपास है, पी रेशियो 18.94 है, इंडस्ट्री पी 20.37 है। Means as per industry P share थोड़े सस्ते प्राइस पर ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू 94 है, which means के बुक वैल्यू से टू टाइम्स ट्रेड कर रहे हैं शेयर एंड इसके सामने 10 की फेस वैल्यू पे ये शेयर। मींस ये शेयर कहीं ना कहीं वैल्यूएशन वाइज काफी कंफर्ट दे रहा है, नो डाउट। और जहां कंपनी ने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 2300 करोड़ का प्रॉफिट बनाया और जहां फॉरेन इंस्टीट्यूशन अपना स्टेक कम किया है but promoters and mutual funds ने अपना स्टेक बढ़ाया है और इवन म्यूचुअल फंड्स ने तो अपना स्टेक डबल कर दिया है L&T finance में। तो ये एक पॉजिटिव अप्रोच आप मान सकते हो। और अब हम चार्ट देख लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल वाइज देख लेते हैं जिससे और चीजें क्लियर हो सके। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है एक सौ अट्ठासी के आसपास, इसका 52 वीक हाई था 194 एंड 52 वीक लो है 126 के आसपास। अगर इस लेवल से 188 से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको 180, एक सौ पैंसठ और 150 के लेवल्स दिखा सकता है। बट 150 के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल लगता है, बट ये स्टॉक मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। ये नोट करना, हमें लेवल्स कभी भी लेवल्स मिलता है तो ये शेयर के बारे में जरूर सोच सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। अगर कोई एंट्री लेने का सोच रहा है तो 150, 165 के बीच में एंट्री लेने का सोच सकता है, या फिर इन लेवल्स पे आप एसआईपी कर सकते हो, एक्यूमुलेट कर सकते हो। और जब हम टारगेट की बात करते हो तो हमारा शॉर्ट टारगेट रहेगा एक सौ पंचानवे और जैसे ही 200 के लेवल को सस्टेन करेगा तो ये शेयर आपको 210, 220, और 230 के लेवल्स दिखा सकता है। मींस करंट लेवल से आपको 20 से 25 परसेंट के आसपास का अपसाइड दिखता है आने वाले टाइम पे। एंड इवन सात साल के हाई के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है, तो 200 का लेवल इसके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये चीज आप ध्यान रखें। उसके बाद एक अच्छा खासा मूव दिख सकता है। तो कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो जरूर सोच सकते हो शेयर के बारे में 230 के टारगेट के लिए। अब ब्रोकरेज हाउस का टारगेट दे रहे हैं वो हम देख लेते हैं। मोतीलाल ओसवाल ने बाई की रेटिंग दी है 230 के टारगेट के लिए। तो सारे डेटा से जवाब मिल गया होगा कि आपको बने रहना चाहिए ये शेयर में, एंड ये शेयर को भी आप अपने रडार पर जरूर रखें। तो कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो जरूर सोच सकते हो शेयर के बारे में 230 के टारगेट के लिए। आप नोट करना, हमारा टारगेट आपको 12 से 15 महीने में अचीव होते जरूर नजर आएंगे। उससे पहले भी टारगेट अचीव हो सकते हैं, बट सेफर साइड के लिए 12 से 15 महीने का टाइम फ्रेम लेके चल सकते हो। एंड हर गिरावट पर ऐसे भी कर सकते हो, एक्यूमुलेट कर सकते हो। एंड मार्केट को वक्त देना गाइस, पेशेंस रखना, तभी आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। बिकॉज मार्केट है, उतार चढ़ाव रहेगा ही, but at the end market जाना तो ऊपर ही है। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करें जहां आपका पैसा, आपका कैपिटल सेफ रहे, एक नॉमिनल रिटर्न मिले आपको। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप निफ्टी बीस, I T बीस के बारे में सोच सकते हो। हर गिरावट पर आप एस आई पी कर सकते हो इन दोनों में। एंड हाँ दोस्तों, आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज़ अपने एडवाइसर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज़्यादा आप खुद रिसर्च करें। आई होप आपको वीडियो एंड हमारी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हुए हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखें। जय हिंद।